देखिए तो इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है कि a long straight wire in the horizontal plane carries a current of 50 ampere in north to south direction. तो हमारे पास एक स्ट्रेट वायर है जो हॉरिजॉन्टली प्लेन पे है, ठीक है, और वो कितना करंट कैरी करती है, 50 एम्पियर का, कहाँ से, नॉर्थ से लेकर साउथ की डायरेक्शन में, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि give the magnitude and direction of B. तो हमें ये बताना है कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड बी का at at a point 2.5 metre east of the wire. तो 2.5 मीटर पे डिस्टेंस पे जो कहाँ पर है, ईस्ट में है, ठीक है। तो हमारी जो पॉइंट है हमारा वो कहाँ पर है, ईस्ट की डायरेक्शन में है, ठीक है। और कितने डिस्टेंस पर है, 2.5 मीटर के डिस्टेंस पर है, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पे गिवन लिखते हैं कि गिवन हमें क्या दिया गया है। तो गिवन है हमें कि करंट की वैल्यू दी गई है, ठीक है। करंट की वैल्यू यहाँ कितनी दी गई है, मतलब आई हमें कितना दिया गया है, 50 एम्पियर का, ठीक है। और देखिए और हमें क्या दिया दिया गया है कि जो हमारा पॉइंट है, ठीक है, जो पॉइंट है वो क्या है, इज 2.5 मीटर, ठीक है, 2.5 मीटर अवे है, ठीक है, 2.5 मीटर फ्रॉम the east, ठीक है, फ्रॉम the east. तो ईस्ट से कितने डिस्टेंस पर है, 2.5 मीटर के डिस्टेंस पर है। तो हम क्या कह सकते हैं कि यहाँ पे जो डिस्टेंस होगा, ठीक है, जो हमारे पास डिस्टेंस होगा यहाँ पर, मतलब हमारे पास जो आर की वैल्यू होगी वो क्या होगी, 2.5 मीटर होगी, ठीक है। आर की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, 2.5 मीटर की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब देखिए अब हमें क्या निकालना है यहाँ पे, मैग्नीट्यूड निकालना है, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड हमें किसका बताना है, ऑफ बी का, ठीक है। मैग्नीट्यूड हमें किसका बताना है, बी का। तो बी के मैग्नीट्यूड के लिए फॉर्मूला हमारे पास क्या है, ये स्ट्रेट वायर है तो स्ट्रेट वायर का केस कैसा होता है, mu naught upon four pi into two I by R, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड का केस होता है, ठीक है। तो देखिए जो म्यू नॉट है इसकी वैल्यू, अगर हम मैग्नेटिक फील्ड निकालते हैं तो जो म्यू नॉट है हमारा इसकी वैल्यू क्या होगी, फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, और यहाँ डिवीजन में क्या है, फोर पाई, और यहाँ पर टू, और आई हमारा कितना है, फिफ्टी, और यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी दी गई है, टू पॉइंट फाइव मीटर की दी गई है, ठीक है, टू पॉइंट फाइव मीटर की दी गई है। तो देखिए जब हम इन्हें सॉल्व करते हैं तो यहाँ हमें हमारे पास क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट वन, और यहाँ हमें मिल जाएगा टू, ठीक है, यहाँ हमें मिल जाएगा टू और यहाँ मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन, और यहाँ से ये four pi four pi cancel out हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए हमारे पास कुछ वैल्यू ऐसी बनेगी कि जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या होगा हमारे पास, टेन की पावर माइनस सेवन, ठीक है, टेन की पावर माइनस सेवन, यहाँ टू और टू मतलब ये फोर बन जाएगा, और ये पॉइंट वन है तो ये ऊपर क्या बन जाएगा टेन। तो हम कहेंगे जो हमारा मैग्नीट्यूड है वो कितना आ जाएगा हमारे पास, फोर इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स टेस्ला आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास मैग्नीट्यूड की वैल्यू कितनी आ गई, फोर इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स टेस्ला हमारे पास मैग्नीट्यूड आ गया, ठीक है। अब देखिए जो हमारे, अब हमें क्या बताना है कि हमारा करंट किस डायरेक्शन में, मतलब जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड है उसकी डायरेक्शन कहाँ पर होगी, ठीक है, वो किस डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है या फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या कहेंगे, उसके लिए हमें Maxwell right hand thumb rule का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, Maxwell right hand thumb rule का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि करंट की डायरेक्शन कहाँ पर है, करंट की डायरेक्शन किस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो हमारा करंट है, ठीक है, तो जो हमारा करंट है as current direction in the wire, ठीक है, जो करंट की डायरेक्शन है वायर के अंदर वो कैसी है, वर्टिकली डाउनवर्ड है, ठीक है, वो कैसी है, in the wire is vertically, ठीक है, वो कैसी है, वर्टिकली डाउनवर्ड है, ठीक है, वर्टिकली कैसी है, डाउनवर्ड। तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल, ठीक है, right hand thumb rule, right hand thumb rule, उसकी मदद से हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड होगा, ठीक है, तो जो हमारे डायरेक्शन होगी, डायरेक्शन किसकी, ऑफ बी की, ठीक है, जो डायरेक्शन होगी बी की वो कैसी होगी, आ, कैसी होगी वो, is vertically, is vertically upward होगी, ठीक है, वर्टिकली कैसी होगी, अपवर्ड होगी। अगर करंट हमारा वर्टिकली डाउनवर्ड है तो Maxwell right hand thumb rule के हिसाब से हमारा जो डायरेक्शन होगा बी का वो कैसा होगा, वर्टिकली अपवर्ड होगा, ठीक है, ये अपर डायरेक्शन में जाएगा और करंट हमारा डाउनवर्ड डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। तो ये हमारा आंसर था।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।